जॉफ फिर से कहता है, सोफी वो ऊपर से शांत दिखता है, not as quiet at all. अब यहाँ पर सोफी देखिए क्या बोलती है, please note, it was nothing like that Geoff, ऐसा कुछ नहीं है। It was nothing like that Geoff, ऐसा कुछ नहीं है। It was me spoke first, पहले तो मैंने उससे बात की। When I saw who it was, I said, excuse me, but aren't you Danny Casey? जब मैंने उसे देखा, अब वो देखिए कैसे कल्पना की बात कर रही है और कल्पना को ही रियलिटी मान रही है और कह रही है जब मैंने उसे देखा, when I saw who it was, वो कौन है, तो मैंने कहा एक्सक्यूज मी, माफ करिए, क्या आप खुद डैनी कैसी हैं? ऐसा करके पहले मैंने शुरू की बातचीत। And he looked sort of surprised, और वो, अ, सॉर्ट ऑफ सरप्राइज मतलब आश्चर्य करने लगा, ऐसा लगा उसके चेहरे की भाव भंगिमा से कि उसे कुछ आश्चर्य हुआ। एंड he said, और फिर उसने जवाब दिया, यस that's right, हाँ मैं ही हूँ, तुम सही हो, तुम सही हो मतलब मैं डैनी कैसी हूँ। एंड I knew it, और सोफी कहती है आगे, और मुझे मालूम था कि वो यही बोलेगा क्योंकि वो तो डैनी कैसी था। I knew it must be him because he had the accent, you know, like when they interviewed him on the television, क्योंकि उसका उच्चारण वैसे ही था। एक्सेंट मतलब उच्चारण, उसका उच्चारण वैसे ही था जैसे, अ, टेलीविजन में अपन ने देखा था, मालूम है ना, याद है ना। And he looked sort of surprise and he said yes that's right. ऐसा किसने कहा? डैनी कैसी ने। And I knew it must be him, मुझे मालूम था ये वही है, because he had the accent, you know, like when they interviewed him on the television. उसका एक्सेंट वैसे ही था, उच्चारण जैसा टीवी में था। याद है ना तुमको? You know मतलब याद है ना तुमको? So I asked him for an autograph for little Derek. और जब उसने कहा कि वो कैसी है तो मैंने उसे ऑटोग्राफ के लिए कहा। ऑटोग्राफ मतलब क्या होता है आपको याद होगा ना? ऑटोग्राफ लेते हैं हम लोग बड़े-बड़े लोगों की, सेलिब्रिटीज़ की, ऐसे लोगों की जिसको हम बहुत पसंद करते हैं, प्रसिद्ध लोग हैं, उनके पास जाकर हम उनसे ऑटोग्राफ लेते हैं क्योंकि ऑटोग्राफ बाद में बड़े कीमती हो जाते हैं। तो यहाँ मैंने उनसे ऑटोग्राफ मांगा, ये सोफी कह रही है। And I asked for autograph, और किसके लिए मांगा? अपने छोटे भाई डेरेक के लिए जिसको शौक था। But neither of us had any paper और पेन, लेकिन ना उसके पास पेपर था, ना मेरे पास पेपर था, ना कैसे के पास पेन था, ना मेरे पास पेन था। So then we just talked a bit, तो फिर हमने थोड़ी सी बात, ए बिट मतलब थोड़ा, ए बिट मतलब थोड़ा, give me a bit of a bit of paper, a bit of ideas, मुझे थोड़े विचार तो दो। Bit of time, give me a bit of time, मुझे थोड़ा समय तो दो। तो यहाँ पर जब ना कागज़ मिला हमारे पास, ना उसके पास, ना पेन मिला उसके पास, ना हमारे पास, तो हमने थोड़ा सा बात की। But neither of us, now neither मतलब किसी के पास, किसी के पास नहीं, किसी के पास नहीं का अर्थ होता है नाइदर। नाइदर के साथ नॉर आता है और आइदर के साथ और आता है। यहाँ नाइदर था, ना उसके पास ना मेरे पास। सो ना उसके पास कागज़ पेन था, ना मेरे पास कागज़ पेन था, तो हमने क्या किया, कुछ समय बात की। I asked him for photograph for little Derek, but neither of us had any paper or pen, so then we just talked a bit. तब, then मतलब तब। यहाँ देखिए हम में से बहुत लोग गलती करते हैं, T H A N than लिख देते हैं। Then मतलब कुछ और मीनिंग होता है। Then कब लिखते हैं, जब तुलना करते हैं। You are taller than me, वहां पे आता है टी एच ए एन, और मैं बात कर रहा हूं अभी T H E N, then, जिसका अर्थ है तब। ऊपर वाला then है वो तुलना के लिए होता है। He is younger than me, this is sweeter than that sweet, तो वहां then है और ये then है। तो रिमेंबर, तो ये then की यहाँ बात हो रही है। So then we just talked a bit, और हमने बस कुछ बातें की। किस बारे में? आगे देखिए सोफी कैसे बोलती जा रही, कल्पना की उड़ान। About the clothes in Roy's window, कपड़ों के बारे में, उन कपड़ों के बारे में जहां पर मैं खड़ी थी रॉयस के जो प्रसिद्ध दुकान है उसकी खिड़की पर। He seemed lonely, वो अकेला दिख रहा था। लोनली मतलब अकेला, सीम मतलब महसूस होना, मैंने आपको बताया था। सो ही सीम्ड लोनली, ऐसा लग रहा था उसको अकेलापन है। After all it's a long way from the west of Ireland, और शायद इसलिए लग रहा था क्योंकि वो बहुत दूर से आया था, आयरलैंड के वेस्ट से आया था। And then just as he was going he said, और फिर उसके बाद जैसे ही जाने लगा उसने कहा, if I would care to meet him. He said if I would care to meet him, क्या मैं मिलना चाहूंगी? अब देखिए sentence if I would care to meet him मतलब क्या है। देखिए केयर का मतलब होता है चिंता करना। कंटेक्स्ट की बात फिर मैं कर रहा हूं यहाँ पे। Do you care to call me, क्या तुम मुझे बुलाओगे? वहां पे केयर मतलब चिंता नहीं है। तो यहां पर भी if I would care to meet him, तो इसका मतलब क्या हुआ, क्या तुम मुझसे मिलना चाहोगे?
If I would care to talk to you, क्या तुम मुझसे बात करना चाहोगे? If I would care to go to Bombay to meet my ailing friend, क्या तुम अपने मित्र से जो बीमार है बम्बई में उससे मिलना चाहोगे? तो यहाँ केयर का मतलब चिंता नहीं है। टू केयर मतलब चिंता करना, टू केयर मतलब किसी का आ, किसी की सेवा शुश्रूषा करना, पर यहाँ पे ये दोनों मीनिंग नहीं है। आई केयर फॉर you मतलब मैं तुम्हारी चिंता करता हूँ, मैं तुम्हारा ख्याल रखता हूँ, मैं तुम्हारी सेवा शुश्रूषा करता हूँ। देखिए तीन अर्थ हो गए, लेकिन यहाँ पर एक चौथा अर्थ है, if I would care to meet him, क्या तुम मुझसे मिलना चाहोगे? ये कौन पूछता है? सोफी का कहना है ये उसे कैसी ने पूछा कि क्या तुम मुझसे मिलना चाहोगे? Would you care to meet me? So we have a series of questions from this chapter. And why so? Just because there, there has to be certain questions which are short and some which are long. Most of the questions are short in nature. That is because there is conversation. The story moves mostly with conversation. बातचीत के साथ साथ कहानी आगे बढ़ती है, तो वो बातचीत को आपको समझना है, किसने कहा है ये समझना है, और उसकी अंडरस्टैंडिंग के लिए ये क्वेश्चंस हैं। So let's move with the first question. Where was it most likely that the two girls would find work after school? ऐसी क्या संभावना थी, कहाँ संभावना थी कि स्कूल के बाद ये दो लड़कियों को काम मिलेगा? ऐसे कौन से स्थान थे जहाँ वो काम कर सकती थी? You remember in the very first paragraph, Jancy says something, and Jancy feels that both of us are likely to go to the biscuit factory, maybe because of traditional family work. And so the biscuit factory is the answer. What, now you write complete sentences. Don't just write biscuit factory. So unless and until in English you write complete sentences, you won't learn proper, um, communication skill or language. Next question is, what were the options that Sophie was dreaming of? Options मतलब choice. ऐसे कौन से विकल्प थे जो सोफी कल्पना कर रही थी? Why does Jancy discourage her from having such dreams? So it's a question, uh, with having two sub-questions. In the first part, you have to write down the options. And the options were that she had was, one was opening a boutique and second was Herself being film actress. But why was Jency against it? She discouraged her. To discourage मतलब हतोत्साहित करना. Why did Jency discourage her? Because of the money factor. Because of the money factor, she said कि all these plans look nothing but imaginary. उसने जेंसी को, जेंसी ने सोफी को समझाया कि ये सब कल्पना की उड़ान कर रहे हो। It needs lot of money and plus many other things. केवल पैसा होने से ही मैं एक्ट्रेस नहीं बन जाती। Then I need to have talent also, communication skill also and so so. Third question, why did Sophie wriggle? Why did Sophie wriggle when Joff told her father that she had met Danny Casey? क्यों वो थोड़ा सा छटपटाई? क्यों उसकी बॉडी लैंग्वेज में थोड़ा सा छटपटाहट दिखी जब जॉफ ने सोफी के फादर को या अपने फादर को ये बताया कि सोफी डैनी कैसी से मिली है? You have to answer, and the answer will be somewhere that she got frightened, घबरा गई। She got frightened, वह थोड़ी घबरा गई। And because she got frightened, she felt that father will get angry, father will rebuke her, he will get annoyed. वो डर गई थी। Question number 4. Does Joff believe what Sophie told about her meeting with Danny Casey? Now here is the question, see, does Joff believe? So the answer has to start with the word Joff did not believe or Joff believed. So what's your answer? Does Joff believe what Sophie said about her meeting with Cassie? And obviously, you know for sure that Joff did not believe. And then you have to mention okay, why he did not believe. What was the purpose? What was the uh, um, way that he adopted to explain that he, he did not believe her? Question number 5. Does her father believe the story? क्या सोफी के पिताजी ने कहानी पे विश्वास किया? You remember when uh, Joff told her father Or his own father, what was father's reaction? That reaction you have to describe in your own word. This question, questioning or the questions which are put across to you here are in sequence so that you also move along with the story by answering these questions. So the next question was, does her father believe her story? क्या उसकी कहानी पर पिताजी ने विश्वास किया? देखा जाए तो उसकी कहानी पर तो किसी ने भी विश्वास नहीं किया और पिताजी ने तो बिल्कुल ही नहीं किया। So your answer has to be in the negative. You have to write in English that no, her father did not believe in the story and rather he said something. What did he say that you need to write? Sophie ऐसा कहते हुए अपनी बात जारी रखती है और फिर से कहती है कि कैसी ने कहा कि if you care to come next week he would give me an autograph. If you care to come मतलब यदि तुम अगले सप्ताह आओगे तो मैं ऑटोग्राफ दे दूंगा। यहाँ केयर शब्द का मीनिंग देखिए फिर से, चिंता नहीं है, परवरिश करना नहीं है। केयर टू कम मतलब यदि तुम अगले सप्ताह आने की परवाह करोगे तो मैं ऑटोग्राफ दे दूंगा। Of course I said I would. मैंने कहा अरे वाह, मैं बिल्कुल आऊंगी, मैं आ सकती हूँ और आऊंगी। I said I would, as if he would ever show up. Geoff जो उसका भाई वो तुरंत बोलता है ऐसा बोल रहे हो मानो वो आएगा, तुम ऐसी बात कर रहे हो। एज if मतलब मानो, मैंने पहले भी बताया था, as if he would show up. You do believe me now, तुम अब मुझे विश्वास करो, विश्वास करते हो, don't you? क्या तुम अब मुझ पर अभी भी विश्वास नहीं कर रहे हो? अब तो मुझ पर विश्वास करते हो। ऐसा सोफी ने जॉफ को कहा। ऐसा सुनते ही Geoff dragged his jacket which was shiny and shapeless. Geoff ने अपना जैकेट निकाला, खींचा, ड्रैग करना मतलब खींचना, वो चमक रहा था, चमकदार जैकेट था और अस्त व्यस्त रखा हुआ था तो थोड़ा शेप उसका मुड़ गया था जैकेट का। From the back of the chair and pushed his arms into it. कुर्सी के पीछे जो जैकेट रखा था उसको निकाला जो चमक रहा था और उसमें अपना दोनों हाथ डाल दिया। She wished he paid more attention to his appearance. उसने मन ही मन सोचा कि अपने चेहरे को के लिए वो ज़्यादा ध्यान दे। चेहरा मतलब अपीयरेंस जो दिखाई देता है उसके लिए वो ज़्यादा ध्यान दे, कैसा दिख रहा है। Wished he cared more about his clothes. और उसने कहा काश वो अपने कपड़े की ज़्यादा चिंता करे।
कपड़े के लिए सतर्क रहे। He was tall with a strong dark face वह ऊँचा था, बहुत ऊँचा था और चेहरा बड़ा काला था, लेकिन बड़ा सॉलिड फेस था, मज़बूत था। हैंडसम she thought बड़ा हैंडसम। जॉफ जैकेट उठाते हुए जब निकलता है तो एक और ताना मारता है और कहता है it is the unlikeliest thing that I ever heard ये बिल्कुल असंभव वाली बात है जो मैंने कभी सुनी है। I have ever heard जो मैंने कभी सुनी है, एक असंभव वाली बात सुनी है। He said and pushed off और निकल गया। यहाँ से अब एक घटनाक्रम बदलता है, सिचुएशन बदलती है। पहली सिचुएशन में सोफी घर के अंदर आती है और कमरे के अंदर सब लोगों के सामने बातचीत होती है, वो था। दूसरे सीन में सोफी और जॉफ के बीच में जो बातचीत होती है वो है। अब यहाँ देखिए क्या होता है। On Saturday they made their way for weekly pilgrimage to watch United match. हर शनिवार की तरह इस शनिवार को भी वे लोग वीकली पिलग्रिमेज, पिलग्रिमेज मतलब होता है वैसे तीर्थ यात्रा। यूनाइटेड तो क्लब का नाम था, फुटबॉल क्लब का। तो ये लोग हर शनिवार को फुटबॉल क्लब का मैच, वो यूनाइटेड क्लब का मैच देखने जाते थे, फुटबॉल का मैच। तो हर बार की तरह इस बार भी दे मेड वीकली पिलग्रिमेज, एक तरह की मानव तीर्थ यात्रा जैसा हुआ करता था। नियम से हर शनिवार को यूनाइटेड का मैच देखने जाना, ये एक उनके जीवन शैली का एक हिस्सा थी। और आयरलैंड और इंग्लैंड में आज भी जो लोग फुटबॉल के दीवाने हैं वो बड़े नियम से समय निकाल कर कुछ भी हो जाए फुटबॉल देखने जाते हैं अपने अपने फेवरेट क्लब्स के मैचेस खासकर। तो इस बार यहाँ पे अब सीन है फुटबॉल ग्राउंड का। On Saturday they made their weekly pilgrimage to watch United. Sophie and her father and little Derek went down near the goal. Goal post के पास फुटबॉल ग्राउंड में वहाँ वो लोग बैठ गए, सोफी, फादर और डेरेक। और जहाँ तक जॉफ की बात थी, Joff as always went with his mates higher up. वो और ऊंचाई पे बैठ गया अपने दोस्तों के साथ। मेट्स माने फ्रेंड्स, क्लासमेट, बैचमेट, टीममेट, तो टीम से जुड़ा हुआ। तो जॉफ के जो मित्र थे उनके साथ जॉफ ऊपर जाके बैठ गया। United one two nil and Casey drove the second goal. United ने ये मैच दो शून्य से जीता और कैसे कैसे ने उसमें दूसरा गोल किया। ही ड्रोव, ड्राइव से बना ड्रोव। देखिए ड्राइव करना मतलब कार चलाना, पर यहाँ ड्रोव का मतलब है बॉल को चला देना गोल पोस्ट के अंदर।
So United won 2 nil and Casey drove in the second goal a blend of innocence and Irish. Blend मतलब मिक्सचर, बहुत अच्छा मिक्सचर। किस चीज़ का मिक्सचर? इनोसेंस, सरलता, सिंप्लिसिटी, बड़े सरल तरीके से उसने गोल किया और आयरिश ब्लड था जो उसमें बिल्कुल साफ दिख रहा था। आयरिश खिलाड़ियों का जो अपना तरीका होता है आयरलैंड का, वो उसमें झलक रही थी। उसकी एक झलक थी और एक इनोसेंस भी था, सरलता थी, सहजता थी। इनोसेंस मतलब सहजता, सरलता। So that was a blend of innocence. Blend मतलब mix. Going round the two big defenders on the edge of the penalty area. अब वो डिस्क्राइब कर रही है, ये राइटर डिस्क्राइब कर रहा है कि कैसे वो गोल पोस्ट के पास से, पेनल्टी गोल पोस्ट के पास थोड़ी दूर से बड़े डिफेंडर्स जो थे, दो वहाँ पे जो बैक फुटबॉल के बैक खिलाड़ी थे, उनको पार करते हुए पेनल्टी एरिया में जाता है और with her father screaming for him to pass, और उसके पिताजी जोर जोर से चिल्ला रहे हैं, उसको पास दो, उसको पास दो। ये फुटबॉल का उत्साह रहता है। आप फुटबॉल के वीडियोस देखेंगे, लाइव फुटबॉल मैच देखें, खासकर यूरोपियन फुटबॉल, ब्रिटिश फुटबॉल, आप देखेंगे कि खेल कूद का दीवानापन, फुटबॉल क्यों दुनिया में इतना ज़्यादा प्रसिद्ध है, उसका ये नमूना है। और ये कहानी में जो विवरण है बड़ा अच्छा, अच्छा है। तो कैसे दो बड़े बड़े खिलाड़ियों को पार करते हुए निकलता है और बिल्कुल पेनल्टी एरिया के बिल्कुल किनारे एज पर पहुंचता है और उसके फादर चिल्लाते हैं, पिताजी उसके चिल्लाते हैं, with father screaming for him to pass, pass दो, पास दो, and beating the hesitant goalkeeper from a dozen yard. और फिर बीट करना मतलब मारना नहीं, साम-, सामान्यतः टू बीट मतलब पिटाई करना, मारना। यहाँ पे बीटिंग मतलब पराजित करना, छका देना। छकाते हुए, बीटिंग the goalkeeper मतलब गोलकीपर को छकाते हुए, हेजिटेंट गोलकीपर को, हेजिटेंट मतलब वो गोलकीपर जो हिचक रहा था, कहाँ जाऊं, किस तरफ जाऊं, बॉल कहाँ से आएगी, कौन मारेगा, उसमें जो हिचक थी उसको उसने छका दिया, पराजित कर दिया, छका दिया और फ्रॉम ए डजन यार्ड से उसने गोल शॉट मारा। Sophie glowed with pride, Sophie बहुत खुश हो गई, आंखों में चमक आ गई, घमंड हो गया, प्राइड यानी घमंड, बहुत घमंड से, गर्व से उसने चिल्लाया। आफ्टरवर्ड जॉफ वॉज एक्सटैटिक, उसके बाद जॉफ जो था वो भी बहुत अति उत्साहित हो गया। एक्सटैटिक मतलब अति उत्साहित हो जाना।
Ecstatic. I was ecstatic when I heard that I have topped in the class. मैं बहुत ज़्यादा खुशी से उछल गया जब मुझे मालूम पड़ा कि मैं कक्षा में पहला आया हूँ। एक्सटैटिक का ये मीनिंग, खुशी से उछल पड़ना, बहुत ज़्यादा खुशी से उछल पड़ना। I wish he was an Englishman, Sophie said on the bus. Sophie ने बस में कहा, काश, किसी ने कहा, सोफी ने नहीं कहा, someone said in the bus, काश वो इंग्लिश मैन रहता, मतलब हमारी टीम का हिस्सा होता, क्योंकि बस में इंग्लिश क्लब के फैंस भी बैठे हुए थे। Ireland will win the World Cup, little Derek told his mother when Sophie brought him home. जब सोफी बस से उतरी डेरेक को लेकर और घर के अंदर गई, तो माँ को बोलता है डेरेक कि आयरलैंड वर्ल्ड कप जीतेगा मम्मा, Ireland will win the World Cup, ऐसा डेरेक कहता है। ये लोग सब आयरलैंड के फैंस थे। Her father was gone to the pub to celebrate. और चूंकि आयरलैंड दो गोल से मैच जीता था, सोफी के पिताजी बस से उतर के एक पब चले गए थे। What is a pub? A pub is a public शराब खाना, ऐसा शराब खाना जहां पर आ, लोगों को शराब सर्व होती है और पीते हैं। तो वहाँ चले गए खुशी में, क्योंकि ये वेस्टर्न कल्चर का एक हिस्सा है। They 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 take wine and beer, so that's how he went there, nothing unusual about it. And so वो वहाँ चले गए और सोफी और ये उतरते हैं, डेरेक जॉब भी उतरता है। What is this you have been telling, Jancy said. Next week. अब देखिए कहानी थोड़ा मोड़ लेती है। जैंसी जो उसकी फ्रेंड थी वो उससे मिलती है और पूछती है तुम क्या बातें कर रहे हो लोगों को। अगले वीक मिलती है तब बोलती है क्या बोल रहे हो, what is this you have been telling, तुम ऐसा क्या बोल रहे हो। तो सोफी ने कहा क्या, किस बारे में, अबाउट what. तब जैंसी कहती है your Joff told our Frank you met Danny Casey. तुम्हारा जो भाई जॉफ है उसने हमारे फ्रैंक को कहा कि डैनी कैसी से तुम्हारी मुलाकात हुई है, तो क्या ऐसा तुम बोल रहे हो लोगों को। This wasn't an inquisition, ये कोई परीक्षण नहीं था। इंक्विजिशन मतलब परीक्षण, ये कोई इंक्वायरी नहीं थी, परीक्षण नहीं था। Just Jancy being nosy. Jancy केवल एक चाह रही थी एक बात को समझने के लिए थोड़ा सा उतावला होके वो उत्साह में पूछ रही थी कि अरे क्या सब चल रहा है, क्या कहानी चल रही है कि तुम कैसी से मिले और कैसी ने तुमको ऐसा कहा कि ऑटोग्राफ देंगे, ये क्या सच है क्या, तुमको किसने बताया? जैंसी ने पूछा, आ, आ, सोफी ने पूछा। तो जैंसी ने कहा मुझे तो आ, फ्रैंक ने बताया। ऐसा सुनने पर सोफी बोलती, ओह ऐसा हुआ क्या? वो चौंक गई। Sophie was startled. To get startled means चौंक जाना। टू स्टार्टल मतलब चौंका देना और टू गेट स्टार्टल्ड मतलब चौंक जाना। I was startled suddenly when I saw a big speed breaker और समथिंग, I was startled. मैं चौंक गया एकदम। Suddenly a boom sound came and I was startled. एक अचानक जोरों की आवाज आई तो मैं चौंक गया, तो वो स्टार्टल्ड है। To get startled, to be startled. तो सोफी वाज स्टार्टल्ड। ओह ऐसा हुआ क्या? ओह that, this wasn't an inquisition. मैंने आपको बताया ना, ये कोई जेंसी की तरफ से परीक्षण नहीं था, वो तो केवल उतावलेपन में पूछ रही थी। जेंसी फ्राउंड, फ्राउंड मतलब उसके चेहरे में फिर झुर्रियाँ, उसके रिंकल्स आ गए। फ्राउन करना, त्योरियाँ चढ़ा लेना, फ्राउन करना मतलब अपनी त्योरियाँ चढ़ा लेना। Jancy frowned sensing she was covering. उसको लगा, टू सेंस मतलब लगना, महसूस करना, टू कवर अप मतलब किसी चीज को छुपाने की कोशिश करना, कवर करना। तो उसको लगा कि सोफी कुछ बात छुपा रही है। She was sensing, she she sense that Sophie was covering. तो जैसे ही उसने कहा ओह दैट, तुम उसकी बात कर रहे हो, सेंस, जेंसी ने कहा हाँ yes I am talking about that, उसी की बात कर रहा हूँ। तो सोफी अंत में कहती है वेल यस I did, हाँ मैंने कहा है लोगों को, मैंने बताया है। You never did, लेकिन तुमने तो हमें नहीं बताया। जेंसी एक्सक्लेम्ड, टू एक्सक्लेम मतलब आश्चर्य व्यक्त करना। जेंसी ने आश्चर्य व्यक्त करते कहा तुमने तो हमें कभी नहीं बताया, लेकिन you never told me, you never did. Sophie glared at the ground. जब ऐसा जेंसी ने कहा तो सोफी ग्राउंड की ओर देखने लगी। ग्लेयर मतलब आंख खोलकर भौचक्की होकर थोड़ा सा जमीन की ओर देखने लगी। डैम that जॉफ, डैम मतलब बुरा कहना, damn with him, damn with that fellow, D A M N, और उच्चारण है डैम, ना जो है साइलेंट है, तो डैम विथ that जॉफ। और जॉफ के बारे में बुरा भला कहने लगी। क्यों? क्योंकि उसको मालूम हो गया कि जॉफ ने ही ये बात बताई होगी कैसी के बारे में, उसका जो भी कल्पना की उड़ान थी उसको जॉफ ने बताया होगा, तो उसने जॉफ को बड़ा बुला, बुरा भला कहना शुरू किया। Damn with Joff. This was a Joff thing, not a Jancy thing. ये तो जॉफ की बात थी, जेंसी की बात नहीं थी। ये अब सो, सोफी फिर सोचने लगी।
बुरा भला कहते हुए सोचने लगी, जॉफ ने क्यों बता दिया? तो जॉफ की बात थी, जेंसी से इसका कोई लेने देना नहीं। It was meant to be something special just between them. ये तो मेरे और जॉफ के बीच कुछ स्पेशल बात थी और किसी के लिए बात नहीं थी, फिर जॉफ ने क्यों बता दिया? ऐसा करके वो फिर परेशान होने लगी। समथिंग सीक्रेट, ये तो ऐसी बात थी जो मेरे और जॉफ के बीच की थी, मेरे और जॉफ के बीच का सीक्रेट था, तो उसको उसने लीक क्यों कर दिया, दूसरों को क्यों बता दिया? ऐसा करते हुए वो भला बुरा कहती है।